हाय हेलो दोस्तों, welcome back to Stock Darbar. मैं सागर, Stock Darbar के इस यूट्यूब चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत। दो तीन दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था IronFly strategy के बारे में। उस दिन हमने Banknifty का एनालिसिस किया था और उस एनालिसिस में हमने एक IronFly strategy जो है इस 9 फरवरी के एक्सपायरी के लिए प्लान की थी और उस ट्रेड को हमें 2 तारीख को जो थर्सडे था उस थर्सडे के दिन हमें यहाँ पे उस Strategy को डिप्लॉय करना था जो हमने 4 दिन पहले प्लान किया था और जिस तरह से एनालिसिस किया था उसी तरह से Banknifty ने बिहेव किया है और सेम रेंज में Banknifty रहा है। इस वजह से हमने थर्सडे के दिन जाते जाते वो ट्रेड डिप्लॉय किया है और उसके सभी डिटेल्स, कौन से स्ट्राइक को शॉर्ट करना है, कौन से स्ट्राइक्स को बाय करना है, क्यों करना है, इसका पूरा एनालिसिस मैंने मेरे अपने Premium channel में भी अपडेट किया है। अगर आप भी इसी तरह के रिस्क डिफाइंड स्ट्रैटेजीज पे काम करना चाहते हो और एक कंसिस्टेंट प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हो, वो भी लो मार्जिन पे, तो ज़रूर कंसिडर कीजिएगा हमारा Premium channel ज्वाइन करना। Premium channel में मैं IronFly रेगुलरली डिप्लॉय करता हूँ वीकली बेसिस, और उस ट्रेड को हम लोग वेंसडे के दिन ही जीरो लॉस बना देते हैं, क्योंकि थर्सडे के दिन जाते जाते मार्केट कहीं भी ओपन हो कहीं भी जाए, हमारा मिनिमम प्रॉफिट तो उसमें होने ही वाला है। इस Strategy की मदद से हम लोग रेगुलरली 5% से लेके 6% का प्रॉफिट जनरेट करते हैं। अब देखते हैं कि उस Strategy का अब स्टेटस क्या है, मार्केट अब क्या करेगा फ्राइडे के दिन। उसे देखने के लिए अब हम चलते हैं मेरे लैपटॉप के स्क्रीन पे।
ओके, अब हम आ चुके हैं मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पे और आप सामने देख रहे हो Banknifty का ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम वाला चार्ट है और इस 15 मिनट वाले चार्ट पे ही हमने एनालिसिस किया था, जिस दिन मैंने आपको बताया था कि ये वाला जो पॉइंट है वो हमारा एक एंकर पॉइंट बनने वाला है और ये लेवल जो है 39,500 के अराउंड का वो एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह यहाँ पे काम करेगा मार्केट में। और दूसरा जो हमने लेवल निकाला था वो था ये गैप डाउन वाला लेवल, जहाँ से मार्केट को एक रेजिस्टेंस मिल सकता है, ऐसा मैंने उस वाले वीडियो में डिस्कस किया था आपके साथ। और उस एनालिसिस के साथ आप यहाँ पे देख सकते हो लगभग जिस दिन बजट था उस दिन मार्केट ने ट्राई किया था इस लेवल को ब्रीच करने का, मगर यहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाया और वापस से नीचे पूरी तरीके से उसी रेंज में आ गया मार्केट। तो इससे हमें ये पता चलता है कि मार्केट इस लेवल को अच्छी तरीके से रिस्पेक्ट कर रहा है। यहाँ पे 1 और यहाँ पे 2 और यहाँ पे आगे जाके तीसरा रेजिस्टेंस भी ये मार्केट लेगा और इसी तरह से इस रेंज में रहेगा। यही एनालिसिस था और वो एनालिसिस अब तक तो सही जा रहा है। और उसी एनालिसिस के बेस पे हमने 9 फेब के, अ, जो एक्सपायरी है उस एक्सपायरी के लिए हमने यहाँ पे एक IronFly, अ, trade जो है डिप्लॉय किया है, सॉरी IronFly.
तो चलिए जाके देखते हैं कि उस IronFly में अब क्या कंडीशंस है। तो ये वाला ट्रेड जो है IronFly हमने यहाँ पे डाला है। सॉरी इसे इग्नोर कीजिएगा, ये नाइन फेब होना चाहिए, मैंने गलती से यहाँ पे एट फेब लिख दिया है। तो आप इस IronFly में देख सकते हो हमने एक कॉल शॉर्ट किया है, हमने एक पुट शॉर्ट किया है और इस कॉल को हेज करने के लिए हमने ये वाला कॉल बाय कर लिया है और इस पुट को हमने हेज करने के लिए ये वाला पुट बाय कर लिया है। अगर आप यहाँ से ध्यान से नोटिस करोगे तो इसका जो प्रीमियम हमें मिला है वो लगभग वन थाउजेंड के अराउंड हमें यहाँ पे प्रीमियम मिल चुका है इस Strategy में। मगर ये जनरली हमें मिलता है सेवन हंड्रेड से लेके एट हंड्रेड रुपीज़ तक का प्रीमियम मिलता है। ये वन थाउजेंड क्यों मिला है? क्योंकि उस दिन जो बजट था उस बजट के वजह से मार्केट में है वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी है, इसके प्रीमियम भी शूटअप हो चुके हैं, इसके वजह से हमें ये वन थाउजेंड पॉइंट का जो प्रीमियम है वो यहाँ पे मिला है। जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो ये वाला पॉइंट है ब्रेक इवन पॉइंट, इस जब तक मार्केट इस ब्रेक इवन पॉइंट के अंदर है तब तक हमें कुछ ना कुछ यहाँ पे प्रॉफिट होने ही वाला है। और जो ये वाला पोर्शन है वो हमारा लिमिटेड लॉस वाला पोर्शन है। आप यहाँ पे देख के हैरान होंगे कि थर्टीन थाउजेंड का रिस्क आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा, मगर ये ओरिजिनल रिस्क हमारा नहीं है गाइस, क्योंकि आपने यहाँ पे नोटिस नहीं किया होगा जो बाई लेवल है, सॉरी ये जो बाई लेग्स है इसे मैंने जानबूझ के थोड़ा सा आ, जो हमारा सेंटर का जो स्ट्राइक प्राइस है उसे थोड़ा सा बाहर के साइड शिफ्ट करके रखा हुआ है। इसके पीछे का लॉजिक ये है कि जो थर्सडे के बाद फ्राइडे मार्केट ओपन होता है उस दिन उस वीक वाला जो एक्सपायरी स्टार्ट होता है वहां पे प्रीमियम्स जो है वो बहुत ज़्यादा टूटना चालू हो जाते हैं और उसी दस से लेके बीस पॉइंट जो है उसे हम लोग बचाने के लिए इसे मैंने ऑलरेडी पहले से यहाँ पे थोड़ा सा आउटसाइड शिफ्ट करके रखा हुआ है। और ये दस और ये जो दस और बीस पॉइंट है वो जाके आगे जाके हमें बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है हमारी जो ये Strategy है इसे जीरो लॉस करने में। तो इसके आगे अब आगे क्या करना है, आगे हमें सिर्फ यहाँ पे ये करना है कि जो ये वाले बाय लेवल जो है हमारे, सॉरी बाय लेग्स जो है उन्हें हमें अंदर के साइड शिफ्ट करना है। जब तक मार्केट आज इस रेंज के बीच में है तब तक हमें कुछ नहीं छेड़ना है। और जाते जाते आज तीन सवा तीन बजे सिर्फ इन्हें हमें शिफ्ट करना है, वो शिफ्ट करना है forty one thousand six hundred call के ऊपर हमें बाय वाला जो कॉल वाला ये लेग है उसे शिफ्ट करना है और इस वाले कॉल को हमें एग्जिट कर देना है। और जो ये वाला पुट साइड का जो लेग है उसे भी एग्जिट करके हमें वहां पे शिफ्ट करना है।
39,600 पे हमें इसको पुट वाले स्ट्राइक प्राइस पे हमें शिफ्ट करना है। और ये होंगे हमारे ओरिजिनल ब्रेक इवन, जैसे मैंने उस वाले चार्ट पे आपको दिखाया था जो मैंने ड्रॉ करके रखी थी। उस केस में जो हमारा प्रॉफिट लॉस होगा वो हमारा जो मैक्स प्रॉफिट होगा वो अराउंड 16 के तक होगा अराउंड, और जो हमारा मैक्स लॉस होगा वो अराउंड 7 के तक हमारा आएगा। और ये दोनों का जो रिस्क रिवॉर्ड है वन, वन इज टू टू का रिस्क रिवॉर्ड हमें यहाँ पे मिलने वाला है। और ये पूरी जो Strategy है इसके लिए जो एस्टिमेटेड मार्जिन हमें लगने वाला है वो 88,000 का है। जब तक मार्केट इस रेंज में खड़ा है तब तक हमें कुछ भी एक्स्ट्रा मार्जिन डालने की जरूरत नहीं है यहाँ पे। मगर किसी भी वजह से अगर Banknifty ने हमारे ब्रेक इवन लेवल को अगर ब्रीच किया और बहुत ज़्यादा तेजी से अगर ब्रेकआउट देके या ब्रेकडाउन देके नीचे जाने लगा तो हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा एडजस्टमेंट करने पड़ेंगे। उसके लिए हमें एडिशनली 1.5 से लेके 2 लाख का हमें यहाँ पे मार्जिन डिप्लॉय करना पड़ सकता है हमारे इस ट्रेड को ब्रेक इवन पे लेके आने के लिए, अदरवाइज नो लॉस पे निकलने के लिए। तो फ्राइडे के दिन जाते जाते सिर्फ और सिर्फ ये दो वाले जो है वही जो एडजस्टमेंट है हम लोग करने वाले हैं, और जो ओरिजिनल एडजस्टमेंट है वो हम लोग मंडे से चालू करेंगे। और क्योंकि आज का इतना बड़ा रेंज है, मार्केट इसी रेंज में रहने वाला है, ये मेरा एक्सपीरियंस के साथ मैं आपको बता सकता हूँ। और जाते जाते इसे हम लोग शिफ्ट करेंगे और जो एज इट इज ट्रेड है ये दो एग्जिट होंगे, ये दो इन होंगे, और एज इट इज हमारा ट्रेड जो है ऐसा ही रहने वाला है। और इसके आगे जो एडजस्टमेंट मैं करूँगा, क्यों करूँगा और क्या लॉजिक होगा उसके पीछे एडजस्टमेंट करने का, उसका भी वीडियो मैं इसी चैनल पे मंडे के दिन या ट्यूसडे के दिन वापस से डाल दूंगा अपडेटेड वीडियो करके। तो वापस से मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा कि अगर आप इंटरेस्टेड हो इस तरह की रिस्क डिफाइंड स्ट्रेटेजीज को ट्रेड करने के लिए और ज़्यादा रिस्क न लेते हुए कंसिस्टेंसी बनाते हुए आप अगर 5 से लेके 7% का रिटर्न जनरेट करना चाहते हो तो ज़रूर कंसिडर कीजिएगा हमारा Premium channel ज्वाइन करना। उसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अदरवाइज आप सिंपली हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, उसके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक करना, आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलता हूँ इसी तरह के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।